हरिशंकर परसाई हम सभी को हाथ से तथा व्यंगे पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है हिंदी के जाने माने व्यंगे के लेखकों में एक अग्रणी नाम है हरिशंकर परसाई हरिशंकर परसाई का जन 22 अगस्त 1924 जमानी होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ समाज की बुराईयों की तरफ पाठक का ध्यान खीचना था उन्होंने समाज तथा राजनीती में फैले धश्टाचार पर करारा व्यंगे किया है उनकी अनेकों रचनाएं लोप्रियं ही उनकी रचनाओं में से कुछ हैं हसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिरे रानी नाग पनी की कहानी तटकी खोज और तिर्ची रेखाएं उन्हें साहित्य अकादमी पुरुसकार से सम्मानित किया गया